Welcome back friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के सामने JHTET, जो कि फ्रेंड्स आप लोग को अपकमिंग मंथ्स में पेपर होने वाला है उसके रिगार्डिंग, और जैक क्लास इलेवेंथ का फाइनल पेपर जो कि फ्रेंड्स आप लोग को ऑलरेडी पता होगा JHTET का जो परीक्षा कंडक्ट करवाई जाएगी Jharkhand academic Council के द्वारा करवाई जाएगी। तो उसी के बिहाफ पे फ्रेंड्स मैं आप लोग को एस सी आर टी और एन सी आर टी बुक के बेसिस पे आप लोग को मैं एम सी क्यू लेके आऊँ। इससे पहले आप अगर आप लोग मैथमेटिक्स का स्टूडेंट है तो मैथमेटिक्स का वीडियो हमारे आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल पहला क्वेश्चन को मैं नेगलेक्ट करता हूँ, सेकंड से स्टार्ट करता हूँ। The motion of rocket is based on. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा, सबसे पहले आप लोगों को क्वेश्चन समझना पड़ेगा क्या बोल रहा है, the motion of rocket is, यानी रॉकेट की गति किस सिद्धांत पे कार्य करता है। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होता है principle of conservation of linear momentum होता है। और इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, Newton third law of motion. तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। क्लियर है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या लिख रहा है, dimensional ऑफ pressure is. तो सबसे पहले फ्रेंड हम लोग जानना चाहेंगे pressure का फॉर्मूला क्या होता है। ऑलरेडी आप लोग जानते हैं force by area is known as क्या होता है, pressure होता है। क्लियर। और इसका ऐसा हमारा क्या होता है, पास्कल होता है। तो सबसे पहले force का हम लोग जानना चाहेंगे कि डायमेंशन फार्मूला क्या लिखते हैं। देखिए MLT पर ए टू कर देता है। क्लियर है। इसी प्रकार area का क्या करेंगे, एल स्क्वायर करेंगे। अब फ्रेंड्स अगर आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो ये आप लोगों को सिंपल वे में अगर आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो एम लिखिएगा, एल पर पावर माइनस हो जाएगा ये, और टी है तो टी पर पावर माइनस टू ही रहेगा। तो एम एल देखिए, तो इसी के रिगार्डिंग इसका अगर आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है, displacement is a quantity whereas distance is a quantity. Already friends आप लोगों को पता होगा distance एक प्रकार का vector quantity है, whereas distance is a scalar quantity. Clear. और दोनों का जो SI यूनिट होता है आप लोग को ऑलरेडी पता होगा मीटर होता है। And very next question is now dimensional of coefficient of viscosity, यानी फ्रेंड्स आप लोग को viscosity का dimensional फार्मूला बताना है। तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग को पता होगा viscosity का जो मतलब होता है आप लोग को फ्लूइड से होता है। क्लियर है, यानी कि गैस और लिक्विड से होता है। सबसे पहले इसका फॉर्मूला जानेंगे तो क्या होता है, force बाय होता है area into velocity of drop होता है। क्लियर है। तो फ्रेंड्स देखिए आप लोग में फार्मूला लिखे a force into area into velocity into time होता है। क्लियर है। तो इसके रिगार्डिंग अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो इसका राइट आंसर देखिए मैं लिख देता एम हो जाएगा एल, देखिए आप लोग इसे लिख लीजिएगा। क्लियर है। तो ये राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर, तो इसके रिगार्डिंग अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर। क्लियर है। चलिए इसके रिगार्डिंग मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ क्या है, force acting on a body of mass two K G moving with an acceleration of zero point five metre per second is. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग पढ़े होंगे एफ बराबर क्या होता है फार्मूला एम ए, एफ बराबर क्या होता है एम ए होता है। क्लियर है, जो कि Newton का सेकंड लॉ of motion से आता है। मास का वैल्यू टू दिया, एक्सेलरेशन का वैल्यू दिया जीरो पॉइंट फाइव दिया। क्लियर है। अब अगर इसे आप लोग सॉल्व करते हैं वन आएगा, जो कि force कैसे मतलब क्या है Newton होता है। तो right answer option number C हो जाएगा। होपफुली आप लोग को ईजी लग रहा होगा ये क्वेश्चन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये। तो the S I unit of inertia is, first of all friends आप लोग को जानना पड़ेगा इनर्शिया को, moment of inertia को हम लोग बोलते हैं जड़त्व आघूर्ण कहते हैं। क्लियर है। तो फ्रेंड्स इसका सबसे पहले फॉर्मूला जानने का प्रयास करते हैं। चलिए देखिए आप लोग को मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। तो, तो फार्मूला जो होता है moment of inertia का होता है मास इंटू, देखिए मैं लिख देता हूँ मास इंटू distance का whole square होता है, यानी distance का स्क्वायर कर सकते हैं। क्लियर है? अब मास का यूनिट का होता है kg होता है और distance का क्या होता है metre square होता है। तो ऑलरेडी kg metre पर kg metre square होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग देखते हैं तो ऑप्शन नंबर अगर देखते हैं option number B is the right answer होगा। क्लियर है? तो आप लोग को मैं दोनों कंसेप्ट दे रहा हूँ ताकि आप लोग का सभी जो भी आप लोग को रिकॉल करना था मैं इसी माध्यम से करवा दे रहा हूँ। Next question, after perfectly inelastic collision the bodies. तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को इलास्टिक कॉलिजन और inelastic collision पढ़ेंगे। देखिए मैं आप लोग को बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा इस फिगर के माध्यम से। देखिए सबसे पहले देखिए ये आपका बिफोर है, ये कोई वस्तु है जो कि देखिए मैं आप लोग को सिंपल वे में बता रहा हूँ ताकि आप लोग को अच्छा से समझ आ सकूँ। क्लियर है? देखिए ये हो गया। अब इसी के रिगार्डिंग एक और मैं स्पेस लेता हूँ। देखिए ये आप लोग का लाइन लिया हूँ। क्लियर है? अब कलर मैं चेंज कर देता हूँ ताकि आप लोग को कंफ्यूजिंग ना हो। अब देखिए ये क्या होगा फ्रेंड्स, आप लोग को जब टक्कर करता है तो ये पॉइंट्स जो था ये डायरेक्टली इसी में टच कर जाएगा। क्लियर है? तो यानी कि सेम डायरेक्शन को मूव करता है। इसका जो तीर का जो निशान होगा, देखिए मैं डायरेक्शन चेंज करता हूँ, ये हो जाएगा तीर का निशान। क्लियर है? तो इसमें क्या होता है, M one into M one into, देखिए इसका अगर आप लोग सॉल्व कीजिए तो M one into V one equal to हो जाएगा M one plus M two हो जाएगा। क्लियर है? और यहाँ पे आप लोग करना पड़ेगा वी टू, यानी कि इसके अकॉर्डिंग ये स्टिक टुगेदर होता है। क्या होता है? स्टिक टुगेदर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को क्लिक करना था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा है, the symbol of represent amount of substances. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स अगर आप लोग पढ़े होंगे अमाउंट ऑफ सबस्टांस का जो सिंबल होता है उसको बोलते हैं mole बोलते हैं। क्या बोलते हैं? mole बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये आप लोग के लिए। Which of the following pairs has the same dimensional. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स अगर आप लोग ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो Angular momentum और planck's constant ये दोनों का जो dimensional होता है सेम होता है। क्लियर है? और फ्रेंड्स आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए planck's constant को ऐसे डिनोट करते हैं इसका वैल्यू क्या होता है। I hope six point six two four into ten to power thirty four होता है, ये आप लोग देख लीजिएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये। Which Newton's law is the real law of motion. तो फ्रेंड्स अगर आप लोग Newton second law of motion पढ़े होंगे तो Newton second law of motion को हम लोग बोलते हैं real law of motion बोलते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स अगर Newton second law of motion अगर डिराइव करते हैं तो Newton of second law of motion से सबसे पहली बात फ्रेंड्स आप लोग एफ बराबर एम ए निकाल लेते हैं, एफ बराबर एम ए निकाल लेते हैं। और ये एफ बराबर एम ए का डिफिनेशन किसने दिया था, ऑलरेडी इसका बल का परिभाषा निकालता जो कि first first law of motion में आता है। और फ्रेंड इसी प्रकार to every action there equal and opposite reaction के बारे में आ जाता है थर्ड लॉ में, तो इसलिए हम लोग सेकंड लॉ को बोलते हैं। क्लियर है? And very next question is now, तो देखते हैं क्या लिख रहा, which is the S I unit of impulse. तो होपफुली फ्रेंड्स आप लोग को सबसे पहले impulse का फार्मूला पता होगा। तो impulse का हम लोग फार्मूला क्या बोलते हैं, force इनटू, देखिए मैं लिख देता हूँ, तो force इनटू टाइम्स होता है। क्लियर है? यानी impulse का जो फार्मूला होता है force इनटू टाइम होता है। और force का ऐसा यूनिट क्या होता है, Newton होता है। क्लियर है? और टाइम्स का क्या होता है, सेकंड होता है। तो Newton सेकंड होगा, जो कि ऑप्शन नंबर आप लोग सी में देख सकते हैं। क्लियर है? तो इसका right answer option number C हो गया।
And very next question is now when an object moves at constant speed and a straight lines, what kind of motion is that? तो फ्रेंड देखिए आप लोग को फोकस करना पड़ेगा, आप लोग यहाँ पे क्या बोला, कांस्टेंट स्पीड में हो रहा है, क्लियर है, और स्ट्रेट लाइन में कर रहा। तो जब भी कांस्टेंट स्पीड में तो वह यूनिफॉर्म मोशन होगा। क्या हुआ, यूनिफॉर्म मोशन होगा, क्लियर है। चलिए next question, when momentum of body is double its kinetic energy दी। तो काफी इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो अगर आप लोग सॉल्व भी किए होंगे तो इसका राइट आंसर आएगा इंक्रीज फोर टाइम्स होगा, क्लियर है, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग फॉर्मूला के रिगार्डिंग आप लोग सॉल्व किए भी होंगे, क्लियर है। तो फ्रेंड्स आप लोग के ई का जो फार्मूला होता है यानी कि मोमेंटम के P square by two M होता है, इसके रिगार्डिंग आप लोग सॉल्व भी किए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप लोग का ये क्वेश्चन और पहला क्वेश्चन, तो ये आप लोग को मैं बताता हूँ वेक्टर प्रोडक्ट्स का, मैं डायरेक्टली एक ही बार मैं दोनों कंसेप्ट बता दूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रही है। What does the area under a velocity time graph represent. तो फ्रेंड ये मैं आप लोग को क्वेश्चन बताना चाहिए, बीपीएससी का क्वेश्चन में आया था। तो राइट आंसर होगा डिस्प्लेसमेंट। देखिए आप लोगों को पता होगा velocity बाय टाइम, तो velocity ऑफ टाइम बाय इसी को हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट, ऑप्शन नंबर सी हो गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन को फ्रेंड्स आप लोग स्किप कर सकते थे, तो राइट आंसर वैसे ऑप्शन नंबर बी ही है, ये क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, inelastic collision. देखिए अब आप लोग को बोला ना inelastic collision यानी प्रत्यक्ष टक्कर में, तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग को पता होगा इसमें क्या होता है, मोमेंटम विल बी कंजर्व होता है, यानी only momentum will be conserve होगा। तो right answer option number A हो जाएगा। And very next question is now rolling friction is. तो फ्रेंड्स ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा फ्रिक्शन के तो तीन प्रकार होते हैं, एक होता है स्टैटिकल फ्रिक्शन, एक होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, एक होता है rolling friction. Clear, S S R आप लोग याद कर लीजिए, क्लियर है। और सबसे फास्ट जो होता है आप लोग का ये होता है रोलिंग, और सबसे ये देखिए ये आप लोग का ये होता है स्टैटिक से, फिर होता है स्लाइडिंग होता है, ये रोलिंग होता है। तो यहाँ पे बोल रहा है ना लेस देन स्लाइडिंग फ्रिक्शन, तो देखिए स्लाइडिंग फ्रिक्शन जो होता है ना लेस किससे होता है, रोलिंग फ्रिक्शन से होता है। किससे होता है ये, रोलिंग फ्रिक्शन से। आप लोग एस एस आर याद कर लीजिए ना, सुशांत सिंह राजपूत याद कर लीजिए, इसके रिगार्डिंग आप लोग कर सकते थे, ठीक है। तो लेस देन किससे होता है ये, देखिए सबसे हाईएस्ट होता है ये, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, क्लियर है। चलिए next question, no work is done if. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं वर्क का फार्मूला जानते हैं डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, एफ एस कॉस थीटा होता है। अगर आप लोग हमारे से क्लास पढ़े होंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी ईजी लग रहा होगा। तो एफ एस कॉस थीटा होता है, तो कोई भी कार्य उस समय नहीं होता फ्रेंड्स जब आप लोग का डिस्प्लेसमेंट चाहे जीरो हो या फिर फोर्स जीरो हो या फिर एंगल का वैल्यू अगर 90 डिग्री आता है तो उस समय वैल्यू क्या यानी परपेंडिकुलर होगा तो वर्क नहीं होगा। तो देखिए डिस्प्लेसमेंट इज जीरो ये भी सही है, फोर्स इज जीरो ये भी सही है, force and displacement are mutually perpendicular, तो ये राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, क्लियर है। क्योंकि ऑलरेडी आप लोग पता है कॉस नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, तो जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो गेट होगा। And next question, A body having initial velocity 0 is moving with uniform acceleration 8 meter per second square. The distance traveled by in the fifth second is. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग को मोशन का फार्मूला यूज करना पड़े, v equal to क्या होता है, u प्लस ए टी होता है, क्लियर। अब इसी को रिगार्डिंग आप लोग को करना है, तो u का वैल्यू कितना है, तो देखिए इनिशियल velocity जीरो लिखा तो मैं जीरो लिख दिया हूँ। अब एक्सेलरेशन की बात करते हैं, तो एक्सेलरेशन अगर गौर करते हैं तो एट दिया हुआ और टाइम दिया फाइव सेकेंड। अब फ्रेंड्स से आप लोग सॉल्व कीजिए तो कितना आएगा, फोर्टी आएगा। ऑलरेडी इसका SI यूनिट क्या होता है आप लोग को निकालना था, मीटर हो जाएगा, तो फोर्टी मीटर।
होपफुली फ्रेंड्स अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो राइट आंसर आएगा फोर्टी मीटर। है नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है। The potential energy store in a ball of mass five K G placed at a height of three metre above the ground. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोगों को पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पता होगा, एम जी एच होता है। क्या होता है ये? एम जी एच। तो सबसे पहले मास का वैल्यू कितना है? ये फाइव है, और जी का वैल्यू ऑलरेडी आप लोगों को पता है नाइन पॉइंट एट होता है, और एच का वैल्यू कितना है? ये तीन होता है। तो अगर इसे आप लोग तीनों को कैलकुलेट करते हैं यानी कि सॉल्यूशन करते हैं तो वन फोर सेवन जूल आ जाएगा आंसर। क्लियर है? तो होपफुली आप लोग सॉल्व ही किए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dimensional ऑफ जी इज. तो फ्रेंड्स ये काफ़ी आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, कंसेप्चुअल ही है। तो मैं आप लोग सबसे पहले आप लोग को मैं बताना चाहिए F is equal to formula hopefully आप लोग को पता है एफ is equal to क्या होता है, G M M into M two होता है। देखिए मैं लिख देता हूँ G M M into M two by क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। क्लियर है? इसी के रिगार्डिंग फ्रेंड्स अगर आप लोग एफ का फार्मूला निकालते हैं तो क्या लिखिएगा, देखिए अगर सॉरी जी का अगर निकालते हैं, मिस्टेक हो गया, हाँ, तो अगर, अगर आप लोग जी का निकालते हैं तो लिखिएगा F R square by M one into M two लिखिएगा। क्लियर है? अब इसी के रिगार्डिंग आप लोगों को डायमेंशन फार्मूला निकालना था। चलिए सबसे पहले फोर्स का आप लोग को मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, फिर से मैं बोल रहा हूँ MLT पर माइनस दो कीजिएगा। क्लियर है? और फ्रेंड्स ये आर है तो आर को आप लोग को लेंथ के रूप में लिखना है, यानी एल का स्क्वायर करना होगा। क्लियर है? अब उसी प्रकार आप लोग को देखिए मास एम वन और एम टू है, तो मास का आप लोग क्या कीजिए, देखिए के जी होता है, तो यहाँ पे M one into M two कर दीजिए। अब इससे अगर आप लोग सॉल्व करते हैं, यानी इससे आप लोग ये एम एम कट गया, क्लियर है। अब देखिए ये एम ऊपर में आएगा तो ये इन्वर्स में रूप हो जाएगा। क्या होगा फ्रेंड्स, ये इन्वर्स में आएगा तो डायरेक्टली पहला एम इन्वर्स हो गया, एम माइनस वन मैं बोलता हूँ। एल देखिए इसके ऊपर एक है, यहाँ पे दो है, तो एक का दो कितना हो गया, तीन हो गया, यानी एल पर पावर थ्री हो जाएगा और टी पर पावर क्या रहेगा, माइनस टू रहेगा। तो होपफुली फ्रेंड्स अगर आप लोग देखे होंगे कंसेप्ट क्लियर है तो आप लोग को अच्छा लगा होगा ये। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखिए एम, तो ऑप्शन नंबर जो भी है देख सकते हैं आप लोग। क्लियर है? तो इसके रिगार्डिंग अगर ऑप्शन मैं दिखाऊं तो इसके रिगार्डिंग फ्रेंड्स अगर आप लोग ऑप्शन मिलाइएगा तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर। क्लियर है? चलिए इसी प्रकार हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में आ चुके हैं, देखते हैं क्या लिख रहा है। A car is moving with a speed, देखिए मैं आप लोगों को कंसेप्ट बता रहा हूँ। A car is moving with a speed thirty six kilometre per hour, it has to overtake a truck, so it it increase its velocity to 72 kilometer per hour in 10 second, its acceleration will be. Already friends आप लोग को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, देखिए आप लोग को इनिशियल velocity फाइनल velocity दिया हुआ, क्लियर है। तो इनिशियल velocity को यू बोलते हैं, इनिशियल velocity 36 दिया था, अब किलोमीटर आवर है तो इसको हम लोग क्या करें, मीटर पर सेकंड बदलने का प्रयास करते हैं। तो आप लोग को फाइव बाई एट से मल्टी एटीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फ्रेंड ये टेन मीटर पर सेकंड आ जाएगा, क्लियर है। इसी प्रकार आप लोग को फाइनल velocity निकालते हैं, ये दिया सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू को फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको आएगा ट्वेंटी आ जाएगा, यानी ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड हो गया, क्लियर है। अब इसी के रिगार्डिंग आप लोगों को मैं सॉल्व कराता, देखिए आप लोगों को एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पता होगा, एच का क्या होता है, V minus U by T होता है, क्लियर है। अब देखिए v का वैल्यू कितना आया था, बीस आया था, माइनस यू का वैल्यू टेन आया था, और टी का वैल्यू ऑलरेडी अगर आप लोग देखते हैं तो टेन सेकेंड दिख रहा है। अब आप लोग इसे सॉल्व कीजिए, ट्वेंटी में से टेन गया तो होपफुली फ्रेंड्स आप लोग को पता हो कितना आएगा, टेन आएगा, क्लियर। और ऑलरेडी यहाँ पे नीचे टेन दिया, टेन को टेन से कैंसिल कीजिए, कितना आ गया वन, तो one metre per second square इसका राइट आंसर होगा, जो कि अगर ऑप्शन नंबर देखा है तो वन में है, क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं क्या लिख रही है।
तो फ्रेंड्स ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, इसे मैं इंक्लूड नहीं करूँ। अब देखिए ये क्वेश्चन आएगा ट्वेंटी सिक्स, तो होपफुली फ्रेंड्स इससे भी आप लोग बनाए होंगे। देखिए two trains of forty metre length are travelling in opposite direction with a velocity of ten metre per second and fifty metre per second, what is the time of crossing of a them. तो फ्रेंड्स मैं आप लोग को जब भी बताता हूँ, जब भी कोई ट्रेन आपस में अपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस करता है एक दूसरे को, और तो टाइम निकालने के लिए आप लोग क्या कीजिएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स आप लोग दोनों ट्रेन्स का लेंथ को ऐड कर दिया, तो दोनों ट्रेन्स का लेंथ कितना फोर्टी फोर्टी है, तो फोर्टी फोर्टी को ऐड करें कितना आ जाएगा, एटी आ जाएगा। क्लियर है। अब देखिए जब भी अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा ना, तो आप लोग को क्या कीजिए, जो भी velocity रहता है उसको हम लोग सम करते हैं, तो टेन और फिफ्टीन कितना ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। क्लियर है। और आप लोग इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए मैं फाइव का टेबल में सिक्सटी टाइम्स आएगा, ये फाइव का टेबल में फाइव टाइम्स आएगा। क्लियर है। और अगर आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो थ्री पॉइंट टू आ जाएगा, और सेकंड का टाइम का ऐसे मतलब सेकंड होता है, तो थ्री पॉइंट टू सेकंड हो जाएगा। चलिए इसी के रिगार्डिंग मैं next next class sorry next next question देखता हूँ क्या लिख रहा है ये। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, when distance travel by body is proportional to the time taken what happens to its speed. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स जब भी याद रखिएगा, देखिए जब किसी पिंड द्वारा तय की गई दूरी के लिए समय के अनुपातिक होता है, तो जब भी प्रोपोर्शनल होता है तो वो क्या होता है, रिमेन द सेम होता है, रिमेन द सेम होगा, इन ऑप्शन नंबर बी होगा। When an external force is applied to the system then total momentum is. तो फ्रेंड्स देखिए इसमें आप लोग बताना चाहिए, जब किसी भी निकाय पर कोई बाहरी बल लागू नहीं होता है तो उसका जो टोटल जो संवेग होता है वह रिमेन्स कांस्टेंट होता है, यानी स्थिर रहता है। तो right answer option number B हो जाएगा। क्लियर है। Next question, centre of mass of an isolated system has. तो इसका हिंदी हुआ एक पृथक प्रणाली में द्रव्यमान केंद्र क्या होता है, ऑलवेज टाइम ये कांस्टेंट होता है, यानी कि कांस्टेंट velocity होता है, ऑलवेज टाइम बी होगा। चलिए next, the S I unit of linear momentum. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को मोमेंटम का फॉर्मूला आप लोगों को पता होगा, तो ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा तो अच्छी बात है। देखिए एफ इजकल टू क्या होता है, मोमेंटम का एम बी होता है। क्लियर है। अब मास का फॉर्मूला क्या होता है, के जी होता है, और velocity का क्या होता है, मीटर पर सेकंड होता है, तो यानी के जी मीटर पर सेकंड इसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी को क्लिक कर सकते हैं। क्लियर है। काफ़ी ईजी है फ्रेंड्स, अगर आप लोग क्लास नाइन्थ अगर अच्छा से पढ़े हैं, मेरे अकॉर्डिंग सुन लीजिए, अगर क्लास आप लोग नाइन्थ बढ़िया से पढ़े, अगर आप लोग को टीचर कोई बढ़िया मिल गया तो मेरे अकॉर्डिंग क्लास इलेवेंथ सबसे ईजी हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं सब क्लास नाइन्थ का ही कंसेप्ट है इसमें। चलिए next question, light year is the unit of. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा light year is the unit of distance होता है। क्या होता है ये, distance होता है ये। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन काफ़ी तगड़ा है ये। देखिए a man fire a bullet of mass 0.2 kg with a speed 5 meter per second. The gun of is of 1 kg mass. By what velocity does the gun recoil backward? यानी फ्रेंड्स आप लोग को सबसे पहले आप लोग को क्या करना है, तो मैं आप लोग को बताऊँ, सबसे पहले इसमें आप लोग छाटिए। देखिए एक के जी यहाँ पे दिया हुआ है और एक के जी यहाँ पे दिया, यानी कि देखिए आप लोग को इसमें क्या करना है ना, कंजर्वेशन ऑफ linear momentum के रिगार्डिंग यूज करना है। तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग को पता हो कंजर्वेशन ऑफ linear momentum का फॉर्मूला क्या होता है, M one into M one V one plus M two V two equal to zero होता है। तो उसी के रिगार्डिंग आप लोग को करना है। देखिए मैं आप लोग को ट्रिक बता दूँ, देखिए एम वन का वैल्यू कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू के जी हो गया, क्लियर है। अब एम टू का वैल्यू भी कितना, देखिए मैं लिख देता हूँ, एम टू का वैल्यू वन के जी है, क्लियर है। फिर उसी प्रकार देखिए एम वन वी वन, तो वी वन का वैल्यू कितना है, सबसे पहले देखेंगे फाइव मीटर पर सेकेंड है, फाइव मीटर पर सेकेंड है। अब वी टू का वैल्यू कितना है ये आप लोग को निकालना, चलिए एक्स मान लिया, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू हम लोग क्या करेंगे, according to conservation of linear momentum. तो फ्रेंड्स सबसे पहले जीरो इक्वल टू होता है, आप लोग को मैं लिख देता हूँ, आप लोग ऑलरेडी पढ़ेंगे, M one into V two plus sorry M one into V one plus M two into V two होता है। अब देखिए आप लोग को जीरो है, एम वन का वैल्यू कितना है आप लोग ऑलरेडी बता सकते हैं, तो एम वन का वैल्यू दिया था जीरो पॉइंट टू के जी दिया था, और वी वन का वैल्यू देख सकते हैं वन दिया हुआ, क्लियर है। प्लस एम टू का वैल्यू आप लोगों के सामने दिया, कितना दिया, वन के जी दिया, वी टू का वैल्यू दिया, आप लोग को एक्स निकालना है। तो फुली फ्रेंड्स अगर आप लोग इससे सॉल्व करते हैं, जीरो पॉइंट टू है, और वी वन का सॉरी फाइव था ये, तो अगर आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो आप लोग का राइट आंसर आएगा एक मीटर पर सेकेंड आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी क्लिक कर सकते हैं, क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये। What is the following is the di dimensional less quantity. Already friend आप लोग पढ़े होंगे स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेन जो होता है डायमेंशनल लेस होता है, डायमेंशनल लेस जो आपका स्ट्रेन होता है, क्लियर है। चलिए next question, the velocity v of a particle at a instant t is given by v equal to U T plus B T square, तो डायमेंशनल ऑफ बी। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो right answer option number D आ जाएगा। चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा, which are the following types of motion can be used for describing describing the motion of a car in a straight line. तो ऑलरेडी फ्रेंड्स का होगा रेक्टी रेक्टिलीनियर होगा, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिए, डिफरेंटेशन के मेथड सॉल्व करना था ये, आप लोग का काफ़ी इजी क्वेश्चन आ चुका है, आप लोग होपफुली सॉल्व भी किए होंगे। देखिए an electric heater of rating thousand watt is use for five hour per day for twenty hour, what is the electric energy in utilize. तो इन, इन किसके लिए आप लोगों को क्या करना है, टोटल क्या फाइव आवर है और कितना दिन में कर बीस थे, तो एम डी एच का फॉर्मूला भी पढ़ेंगे मैथ्स में, तो कितना आ गया यानी कि हंड्रेड किलो वाट घंटा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये। The rotational inertia of rigid body is referred to as its, तो ये इसका जो right answer option option number B होगा, क्लियर है, यानी कि बल का फोर्स ऑफ मोमेंटम होता है। And next question is now, देखिए ये क्वेश्चन है, if an athlete does 500 joule of a work in 4 second what is the power. तो फ्रेंड्स पी इक्वल टू जानते हैं आप लोग ऑलरेडी पढ़े होंगे, डब्ल्यू बाई टी होता है, क्लियर है। तो डब्ल्यू का वैल्यू कितना दिया, 500 जूल दिया है और टाइम्स कितना दिया, 4 सेकंड दिया है। तो इससे आप लोग सॉल्व करते हैं तो वन टू फाइव आ जाएगा वाट, क्लियर है, यानी right answer option number B हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखिए which are the following is known as the law of inertia. तो ऑलरेडी मैं सबसे इजी क्वेश्चन में बोलूंगा ये, तो Newton first law of motion is also known as law of inertia, तो पहला आंसर हो गया, क्लियर है। ये रहा आप लोग का 40 क्वेश्चन फिजिक्स का। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों का केमिस्ट्री का वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्योंकि हमारे पास केमिस्ट्री का भी ऑलरेडी है, क्लियर है। तो चलिए मैं केमिस्ट्री का नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के बीच में आकर बताता हूँ। तब तक हमारे चैनल में आप लोग नए आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो फ्रेंड्स आप लोग के लिए JHTET के रिगार्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंस होगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोग JHTET का प्रिपरेशन करना है तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए थैंक यू सो मच।